आज के इस वीडियो में Educational Psychology में हम बात करने वाले हैं फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग डेवलपमेंट, विकास को प्रभावित करने वाले कारक। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो child development को, बाल विकास को प्रभावित करते हैं, उस पर अपना असर डालते हैं। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट की, आनुवंशिकता और पर्यावरण की। तो हेरिडिटी और एनवायरनमेंट ये दो ऐसे पावरफुल फैक्टर्स हैं जो child development पर, व्यक्ति के विकास पर अपना प्रभाव डालते हैं। हेरिडिटी, अनुवांशिकता मतलब जो फीचर्स, जो क्वालिटीज हमें अपने पेरेंट्स से मिली है, और पर्यावरण पैदा होने के बाद जो हमारे आसपास की जो सराउंडिंग्स होती है, ठीक है, हमारे आसपास का जो वातावरण हमें मिलता है, चाहे हमारी फैमिली का हो गया, चाहे नेबरहुड का हो गया, चाहे हमारा जो पीयर ग्रुप है, जो साथी हैं, चाहे स्कूल, कॉलेज या वर्क प्लेस, ठीक है, ये ऐसी जगह है जिनसे मिलकर एनवायरनमेंट बनता है। तो हेरिडिटी, इसका भी असर हमारे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पे पड़ता है। तो जो पर्यावरण, जिस पर्यावरण में हम पल बढ़ रहे हैं, उसका भी असर हमारे डेवलपमेंट पे पड़ता है। तो ये दोनों चीजें अगर अच्छी हैं तो हम हमेशा अच्छी दिशा की ओर आगे बढ़ते हैं, अच्छे रास्ते की ओर आगे बढ़ते हैं। लेकिन अगर हमें एनवायरनमेंट खराब मिलता है तो हम गलत रास्ते को पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो इसलिए बच्चे के डेवलपमेंट के लिए जरूरी है कि एक अच्छा एनवायरनमेंट बच्चे को मिलना चाहिए। Okay, not much can be done for the development of an individual regarding his heredity. कि अगर हम हेरिडिटी की बात करें तो इसमें ज़्यादा कुछ चेंजेस तो नहीं किए जा सकते, क्योंकि ये तो वो फीचर्स हैं जो बच्चे को उसके पेरेंट्स से मिलते हैं, क्योंकि वो उनका एक पार्ट होता है, एक अंश होता है। तो इसमें चेंजेस तो नहीं कर सकते ज़्यादा कुछ, लेकिन हम अपने आसपास का जो एनवायरनमेंट है उसमें चेंजेस जरूर कर सकते हैं, उसको अपने फेवर में कर सकते हैं, ठीक है। तो हम एनवायरनमेंट की अगर बात करें तो इसमें भी तीन चीजें शामिल होती हैं। कौन-कौन सी? न्यूट्रिशन, पोषण, अर्ली स्टिमुलेशन, प्रारंभिक प्रेरणा, चाइल्ड रियरिंग प्रैक्टिसेस, बच्चों के पालन पोषण के तरीके। तो एनवायरनमेंट की बात करें तो इनमें तीन चीजें आती हैं, न्यूट्रिशन आता है, पोषण आता है, अर्ली स्टिमुलेशन, प्रारंभिक प्रेरणा और चाइल्ड रियरिंग प्रैक्टिसेस। अगर ये चीजें बच्चे को अच्छी मिले तो बच्चा एक सही रास्ते पे चलता है, विकास की तरफ आगे बढ़ता है। लेकिन अगर ये चीजें बच्चे को सही ना मिले तो कहीं ना कहीं बच्चा गलत रास्ते पे चला जाता है, ठीक है, और उसका जो ऑब्जेक्टिव है, जो गोल है, उसको अचीव नहीं कर पाता। ओके, तो हम एक एक करके इन पर बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें न्यूट्रिशन, पोषण, We are what we eat, हम वही हैं जो हम खाते हैं। तो आपने सुना होगा जैसा खाओगे अन्न वैसा रहेगा मन, ठीक है। तो ज्यादा खाना भी सेहत के लिए अच्छा नहीं है और कम खाना भी अच्छा नहीं है, ठीक है। और हेल्दी अनहेल्दी, हेल्दी फूड खाओगे या अनहेल्दी, दोनों का ही असर हमारी बॉडी पे पड़ेगा। बस फर्क क्या है, हेल्दी खाने पर आपकी बॉडी पर एक पॉजिटिव असर पड़ेगा, तो अनहेल्दी खाने पर एक नेगेटिव असर आपकी बॉडी पर पड़ेगा। So proper nutrition is essential for the healthy development of children in terms of physical and mental attributes. कि अच्छा खाना हमारे शरीर के और हमारे दिमाग के, ठीक है, दोनों के विकास के लिए जरूरी है। अगर हम अच्छा खाएंगे तो हमारा शरीर भी स्वस्थ होगा, हम हेल्दी होंगे फिजिकली भी और मेंटली भी। और अगर ये दोनों चीजें हमारे फेवर में है, हम फिजिकली भी फिट हो, मेंटली भी फिट हो, तो हम अपने लाइफ के हर ऑब्जेक्टिव को प्राप्त कर सकते हैं। तो इसलिए अच्छा न्यूट्रिशन भी जरूरी है एक कामयाब सफल जीवन के लिए। A child must be provided with balanced diet on a regular basis to promote optimal growth and development. कि अधिकतम वृद्धि और विकास को बढ़ावा देने के लिए एक बच्चे को संतुलित आहार देना भी बहुत जरूरी है, ठीक है। यही नहीं कि एक बच्चा चीज खाना जा रहा है तो अगर बच्चे को हम चावल दे रहे हैं तो सुबह शाम, रोज सुबह शाम चावल दाल चावल दाल, ऐसा नहीं है। उसके डाइट में साग सब्जियां भी होनी चाहिए, वेजिटेबल्स भी होने चाहिए, ठीक है, राइस दाल ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। दही की बात करते हैं, मिल्क दूध की बात करते हैं, तो एक बैलेंस डाइट होना चाहिए जिसमें सारी चीज़ जो बच्चों के लिए हेल्दी हो, जिससे उनको, जिसमें प्रोटीन हो, विटामिन हो, ये सारी चीज़ें बच्चे को दी जाए, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं, अगर ये चीज़ें बच्चों को सही ना मिले, ठीक है, उसको सही से उसको डाइट ना मिले, सही उसका खा, सही से उसको न्यूट्रिशन ना मिले, तो फिर क्या होगा? फिजिकली भी बीमार रहेगा, मेंटली भी बीमार रहेगा, ठीक है। अगर इस तरह की हालत होगी तो कुछ भी अचीव बच्चा नहीं कर सकता, ठीक है। तो अच्छे जीवन के लिए अच्छे भोजन बहुत जरूरी है, ओके। फिर हम बात करते हैं अर्ली स्टिमुलेशन, प्रारंभिक प्रेरणा, ठीक है। तो प्रेरणा एक ऐसी चीज है, स्टिमुलेशन एक ऐसी चीज है, अगर बच्चों को दी जाए, हर किसी को इसकी जरूरत होती है। अगर बच्चे को बचपन से ही उनको मोटिवेट किया जाए, उनको एनकरेज किया जाए, तो बच्चा हर काम को बढ़ चढ़ कर करता है। लेकिन अगर बच्चे को डिमोटिवेट किया जाए तो बच्चा निराश हो जाता है, परेशान हो जाता है, स्ट्रेस में चला जाता है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हम बच्चों को जितना इनकरेज कर सके उतना करें, जो उनके डेवलपमेंट के लिए बहुत जरूरी है। A stimulating environment encourage the development of child's पोटेंशियल, कि एक प्रेरणादायक वातावरण बच्चे की आनुवंशिक क्षमता के विकास को प्रोत्साहित करता है। ठीक है, हर कोई, हर बच्चा जब पैदा होता है तो उसमें कुछ क्षमताएं होती हैं, एक अच्छी मोटिवेशन की वजह से उन क्षमताओं को बाहर लाया जा सकता है, बच्चों को आगे बढ़ाया जा सकता है। तो इसलिए टीचर्स को चाहिए कि बच्चों को इनकरेज करे, डिस्करेज ना करे। ठीक है, उनको मोटिवेट करे, डिमोटिवेट ना करे। तो एक प्रेरणादायक वातावरण अच्छे शारीरिक और मानसिक विकास को प्रोत्साहित करता है, जबकि एक अस्थिर वातावरण, ठीक है, एक अस्थिर वातावरण के कारण बच्चे का विकास उनकी क्षमता से कम हो जाता है। तो इसलिए टीचर्स को चाहिए कि बच्चों को एनकरेज करे, उनको मोटिवेट करे, उनको आगे बढ़ाए, ना कि उनको डिमोटिवेट करे। Okay, this factor can be an important reason for a child not to achieve his her potential, कि अगर उसको स्टिमुलेशन, ठीक है, उसको प्रेरणा सही से ना मिले, ठीक से ना दिया जाए, उसको डिमोटिवेट किया जाए, ठीक है, तो इससे क्या होगा, बच्चे अपने लाइफ को, अपना जो बच्चा, जो उसका जो गोल है, जो उसका एम है, उसको अचीव नहीं कर पाएगा और कहीं ना कहीं पिछड़ जाएगा। तो इसलिए अर्ली स्टिमुलेशन भी बच्चे के लिए बहुत जरूरी है। तो एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाहिए जहाँ पे बच्चे को एनकरेज किया जाए, उसको आगे बढ़ाया जाए, उसको अप्रिसिएट किया जाए। ठीक है, फिर आता है चाइल्ड रेयरिंग प्रैक्टिसेस, बच्चों के पालन पोषण के तरीके। तो गीजू भाई बाधिका ने एक बुक बुक लिखी थी, कठिन है माता पिता बनना। ठीक है, बच्चों को पैदा करना आसान आसान है, उन पर पैसा भी खर्च किया जा सकता है, लेकिन उन पर ध्यान देना। जैसे हम बात करते हैं एक माली, एक गार्डनर जब बगीचे में फूल पौधे लगाता है तो ऐसा तो नहीं होता ना कि एक बार बीज डाल दिया और उसका काम खत्म। बीज डालने के बाद डेली उसकी केयर करना होता है, डेली पानी डालना होता है, सनलाइट जरूरी है, खाद जरूरी है, तो उसका डेली ख्याल लगता है, तब जाकर वो जो एक छोटा सा बीज है, ठीक है, एक प्लांट बनता है और एक हरा भरा पेड़ बनता है जिस पे फल लगते हैं और जिससे एक तरह से हम उसी पेड़ पर पक्षी भी बैठते हैं, मतलब एक उसी पेड़ के जो फल हैं इंसान भी खाता है, पक्षी भी खाते हैं, जानवर भी खाते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि अगर बच्चे का उचित पालन पोषण होगा, ठीक है, तभी वो आगे बढ़ सकता है, अपने गोल को अचीव कर सकता है, अपने सोसाइटी के लिए कुछ कर सकता है। लेकिन अगर माँ बाप ही अपने बच्चों पर ध्यान ना दें, उनका पालन पोषण सही से ना करें, अपनी लाइफ में ही बिजी हो जाएं, तो बच्चा गलत रास्ते पर चला जाता है। ठीक है, तो इसीलिए बच्चों के पालन पोषण के तरीके, बच्चों को अच्छे तरीके से उनका पालन पोषण किया जाए, उन पर ध्यान दिया जाए, ठीक है, बच्चों से डेली बात किया जाए, बच्चों को एक दोस्त के तरह से मतलब उन, उनको रखा जाए, तो अगर एक अच्छा पालन पोषण बच्चों के साथ होगा तो बच्चा हमेशा आगे बढ़ेगा, कभी गलत रास्ते पर नहीं जाएगा, ठीक है। तो अगर पेरेंट्स बच्चों को हद से ज़्यादा फ्रीडम दे देते हैं तो वो भी बच्चों के लिए अच्छा नहीं है। उनको हद से ज़्यादा फ्रीडम भी नहीं देना चाहिए, एक कंट्रोल होना चाहिए, क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो ना समझ होते हैं, इतनी समझ नहीं होती, तो इसलिए उनको ज़रूरत से ज़्यादा फ्रीडम देना भी ठीक नहीं है। तो इसलिए एक डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट होना चाहिए, ठीक है। एक डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट अगर होगा, ठीक है, तो क्या होगा कि इससे आ, क्या होगा कि बच्चों का जो आ, हम कह सकते हैं कि जो विकास है, चाहे सोशल डेवलपमेंट है, चाहे हम बात करें इंडिविजुअल डेवलपमेंट है, ठीक है, वो और बेहतर तरीके से हो सकता है। तो घर का माहौल जिस तरह से होगा, बच्चों के पालन पोषण जिस तरह से होगा, क्योंकि देखते हैं कि बच्चे, ठीक है, एक सोसाइटी में रहने वाले बच्चे उस सोसाइटी में जो स्कूल है सभी स्कूल जाते हैं, लेकिन क्या सभी आगे बढ़ पाते हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि डिपेंड करता है कि उनके घर का माहौल कैसा है, आस पड़ोस का माहौल कैसा है, उन पर ध्यान दिया जा रहा है कि नहीं, ठीक है। अगर बच्चा गलती कर रहा है तो उसको सुधारने की कोशिश की जा रही है कि नहीं, उस पर ध्यान दिया जा रहा है कि नहीं। तो अगर पालन पोषण अच्छा होगा, जो चाइल्ड रेयरिंग प्रैक्टिसेस है एक पॉजिटिव वे में होगी, तो उसका बच्चों पर एक पॉजिटिव असर पड़ेगा, अगर नहीं होगी तो उसका एक नेगेटिव असर बच्चों पर पड़ेगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हमने बात की कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो child development को, बच्चे के विकास को प्रभावित करते हैं। हमने हेरिडिटी की बात की, एनवायरनमेंट की बात की, और एनवायरनमेंट में भी हमने बात की न्यूट्रिशंस की, ठीक है, हमने बात की एनकरेजमेंट की, हमने बात की चाइल्ड रेयरिंग प्रैक्टिसेस की। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।